मैं पहला प्रधानमत्री हूँ जिसने कहा कि बेटी तो जगत देर से घर आती हैं शाम को तो माँ, बाप, भाई सब पूछते कहा गई थी? क्यों देर हो गई? लेकिन ये दुरभाग्य है कि कोई माँ, बाप अपने बेटा देर से आता है तो पूछता नहीं कि बेटा कहां गया था? क्यों? बेटे को भी तब पूछो! और ये बात मैंने लाल किले से उठाई थी और मैं आज देश की हर मैला, हर बहन, हर बेटी को ये बताना चाहता हूँ जब जब मैंने लाल किले से आपके ससक्तिकान की बात की दुर्भाग्य से कॉंग्रेट जैसे देश के राजनितिक दल उन्होंने मेरा मजाक उड़ाया, मेरा अपमान किया साथियों, मोदी की संबेदनाएं और मोदी की योजनाएं ये जमीन से जुड़े जीवन के अनुभावों से निकली है आज का एक कारकम महिला ससक्तिकान के लिहाँ से बहुत एप्यासिक है आज मुझे नमो ड्रोन दीदी अभ्यान के तहट एक हजार आधुनिक ड्रोन महिलाओं के स्वयम सहायता समूओं को सौपने का आउसर मिला है देश में जो एक करोड से जादा बहने पिछले दिनों अलग-अलग योजनाओं और प्रयासों के कारण एक करोड बहने लखपती दीदी बन चुकी है यहां कड़ा छोटा नहीं है और अभी जब मैं बात कर रहा था तो वो किश्वरी बहन मुझे कह रही थी तो तो हर मेने साट सत्र हजार अची हजार तक पहुंचाती है बोले कमाने बहें अब देश के नवजवानों को भी प्रेणा दे सकते हैं गाओं में एक बैन अपने उद्यम से हर मेने साट जार सत्तर हजार उपर कमाती है उनका आत्म विश्वास देखिए किस वरी वहाँ बैटी है हाथ उपर कर रही है और जब मैं यह सुनता हूं देखता हूं तो मेरा विश्वास बहुत बढ़ जाता है आपको असर होगा कभी कभी आप जैसे लोगों से छोटी मुटी बाते सुनने को मिलती है न तो मुझे विश्वास बढ़ जाता है हाँ यार हम सही दिसा में हैं देश का जरूर कुछ बला होगा क्योंकि हम योजना तो बनाएं लेकिन उसे ओजना को पकड़ करके आप जो लग जाते हैं न और आप परनाम दिखाते हैं और उस परनाम के कारण सरकारी बाबुओं को भी लगता है हाँ यार कुछ अच्छा हो रहा है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें